बीजेपी ने इस वार नारा दिया है कि अब की वार 400 पार और फिर से मोधी सरकार और ये नारा महज चुनावी नारा बन करना रह जाए इसके लिए बीजेपी ने धरातल पर एक एक सीट पर फूख फूख कर कदम रखने का निर्ने लिया है और ये निर्ने भी ऐसा कि पूरी दिल्ली के जो आला नेतरत्व है यानि कि बीजेपी का वो एक एक सीट पर जो सर्वे रिपोर्ट आई है जो फीडवेक आया है उस पर काम कर रहा है कल इसी निर्णे के तहट कल बीजेपी का महा मंथन हुआ दिल्ली में और महा मंथन भी कोई ऐसा नहीं कि एक या दो या तीन या चार घंटे चला हो ये महा मंथन चला पूरे साड़े नो से दस घंटे तक दो चलनो में ये महा मंथन हुआ पहला चलन चुरूआ शाम को पूजए प्रधान मंथरे नरेंद्र मोदी में आवाज पर जहां पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ घंट अधियक जेपीagarय याAnn कोर घृप उसके साथ ग्रह मंत्री अमिश्चा और बीजेपी अद्दक जेपी नड़ा ने जो मंतन किया उसका जो निचोड निकला उस पूरे निचोड की रिपोर्ट लेकर कल प्रधान मंत्री के आवास पर ये तीनों लोग बैठे और इन तीनों ने एक एक सीट पर जोन राज्यों की पर मंतन किया और फिर करीब साड़े दस वजे तीनों बीजेपी मुख्याले पहुंचे जहां पर करीब 11 वजे केंद्रे चनाफ समीती की बैठेक हुई और केंद्रे चनाफ समीती की बैठेक में एक एक करके कैंडिडेट्स जो राज्यों के जो कोर ग्रूप थे जो उनके प्रमुक नेता थे उनको उनके साथ बैठे जिसमें सबसे पहले उत्ता प्रदेश के नेताओं को बलाये गए जिसमें मुख्यमंत्री योगी आदितनात प्रदेश संगठन मंत्री धरंपाल प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी मौजूद थे प्रदेश चौना सामने जो सुत्रों ने जो दावा किया है कि करीब तीस से चालीस सीटों पर जो फीड़वेक यूपी की तरफ से लिया गया और माना यह जा रहा है कि करीब उसमें आठ से दस जो मौझूदा सांसद हैं उनका टिकेट कर सकता है पूरे असी सीटों असी लोगस्वा सीटों की से बात करेंगे तो 15 से 20 सीट तक यह आकड़ा जा सकता है उसके बाद मध्या प्रदेश में बात हुई मध्या प्रदेश में जो सर्वे रिपोर्ट आई जो इस केंडर चुनाप संती की बैटक में तया हुआ उसमें विदीशा बाला घाट नर्मदापुरम इंदौर यह व उमीदवार पर बीजेपी दाव लगा सकती है वहीं विदीशा में पूर मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान को बीजेपी वहां पर मौका दे सकती है इसके लावा जो सतना और जबलपूर सीट है सतना से क्योंकि गड़ेश सिंग विदानसवा चुनाब भी लड़े थे तो उनको वो मौझूदा सांसद सतना से हैं लेकिन विदानसवा चुनाब भारगे तो एक बड़ा जटका उनको वहां पर लग सकता है आला कि एक गुट चाता है कि उनको वहां से मौका दिया जाए इसी तरह से जबलपूर पर हैं जो मौझूदा सांसद हैं प्रदेश मीटिंग में चर्चा हुई है ऐसे यानि कि माना जाए कि चार से पांच जो यह जो पांच लोकसवा सीटे हैं इन पर यह मौझूदा सांसद हैं उनके टिकेट कर सकते हैं वहीं 6 सांसद पहले विदानसवा चनाब लड़ सके हैं तो उनकी जो सीट खाली है तो वहां पर बदलाब किया जा सकता है और इसके अलाबा 36 गड़ में भी कुछ एक दो जगए ऐसी हैं जहां पर सांसदों को बदलाब किया सकता है तेलंगना में जो तीन मौझूदा सांसद जी किशन डेडी अर्विन धरमपुरी और संजय बंडी इन तीनों को एक बार फिर से मौका द चारचा हुय है और दिली दिली में भी जो दिली चुनाब के जो राज्य की चुनाब संती हख उनका कंवनकी जो ईससाफ से तीन से चार경 समा भर मेंना की सिफारिश की गए वहां पर नई नाम देने की बात की गई है जो वीरेंद्र सर्जदेवा है या महामंत्रियं हर्ष मलोत्रा उनका एक सीट पर नाम चल रहा है नई दिल्ली में सतीश पाद्या का नाम सबसे आगे है वहीं वांसुरी शुराज का भी नाम है और या इसके लाबा कोई केंद्रे मंत्री वहां पर आ सकता है चांदनी चोक से विश्नु मित्तल और जो प्रवीन खंडेल वाले उनका नाम है इसी तरह से यह नाम है अलाकि इन पर अंतिम फैसला नहीं हो अंतिम फैसला केंद्रे चुनाब संती करेगी कि यही फीड़वेक है कपिल मिश्रा का नाम भी इसमें आया है तो केंद्रे चु चुनाब संती की हेमी केंद्रे चुनाब संती के साथ बैटक नेविए लैकिन हर्याना कूर्वार कर जूप की नाम इसमें जैreichen अप, गठवंदन जो उनका सहयूगी दल है वो सामने आया तो उनका भी दावा है कि वो एक से दो लोगसवा सीटों पर वो भी गठवंदन के नाते सीट मांग रहे हैं लेकिन बीजेपी के जो सूत्र है वो दावा कर रहे हैं कि जो सर्वे रिपोर्ट है उसमें जेजेपी के साथ अगर गठवंदन में जाएंगे तो नुकसान हो सकता है तो ऐसे में अगर दोनों में दोनों ही सायोगी और जेजेपी में ठंती है तो हो सकता है राहें जुदा हो जाएं और दोनों ही लोगसवा चुनाब अलग लड़े लेकिन इसका भी फैसला केंद्री नितरत को करना है तो जब हर्याना चनाप सम्ती के बैटक होगी तब फैसला होगा कि BJP अपने दमपरी सारी लोकसभा सीटों में जाएगी या जेज़ेपी को देगी या जेज़ेपी के साथ गठवन्दन लोकसभा चनाप से पहले तूट जाएगा ये सभी बातें जब सामनी आएंगी जब किंद्र चनाप सम्ती अपना अंतिम फैसला ले लेगी और लिश्ट जारी कर देगी खिलाल आने वाले समय में भी BJP का इसी तरह का मा मंतन चलता रहेगा क्योंकि टार्गेट साफ है वो रिकॉर्ड ज़र चार सो पारक आए क्योंकि BJ वीजेपी दो यार चौदे से लेकर 2019 का भी चनाप देखें तो हरवार सीटों का आकड़ा लगातर भड़ता जारो और इस वार वीजेपी ने खुद प्रधान मंत्री निरेंद मोदी ने कहा भी है कि BJP अपने दमपर तीन सो सत्तर और एंडिये के जो सहयोगी दल है उनके दमपर चार सो पार का वो नारा करके आए और शायद यही कारण है कि एक एक सीट पर गहन मंथन चल रहा है गहन चर्चा चल रही है और वीजेपी नेतरत बड़ा गंबीर है इस चार सो पार के आंकड़े को पूरा करने के लिए